रानो चिडिया के पड़ोस में एक अमीर चिरिया रहती थी, रानो चिरिया उस अमीर चिरिया के घर में काम किया करती थी रानो ये फल तीन दिन से ऐसे ही पड़े हैं, ये फल तुम ले जाओ, तुम्हारे बेटी खा लेगी तब ही रानो चिडिया अपनी मालकिन से कहती है नहीं मालकिन मैं ऐसे खरा खल अपने बेटी को नहीं खिलाती मैं बहुत लाट प्यासे पाला है अपने बेटी को अच्छा आपने चलती हूँ ऐसा कहते हुए रानो चिरिया वहां से चली जाती है कुछ दिनों बाद एक दिन रानो चिरिया की तब्यात बहुत खराब हो गई थी ममा आज आपके तब्यात ठीक नहीं है आज घर में ही रहें आज मैं काम पर चली जाती हूँ मगर बेटी आपसे कैसे हुआ काम मा मैं आपकी बेटी हूँ मैं सारे काम कर सकती हूँ फिर गुरिया मालकीन के घर अपने ममा के जगा काम पर चली जाती है गुरिया जारू लगा रही थी आंटी, आंटी यहां मेरी डायरी थी वो कहा रखी है वो सामे मेर के रूबर ऐसा कहते हुए गुरिया अपना मू टुन्नु के तरफ करती है टुन्नु गुरिया के मालकीन का बेटा था आप मैं समझा आंटी रानो ज्यारो लगा रही है आप कौन है? आज मम्मा की तब्यार ठील नहीं थी इसलिए मम्मा की जगा मैं काम पर आई हूँ मालगी का है? मम्मा बजार गई है और आपने इतनी से उमर में सारे काम सीख लिए ममा कहती है लड़ की पक्षी के सीखे हुए काम जिंदगी में काम आती है मेरा नाम टुन्नू है और मेरा गुरिया अब मैं अपना काम कर लू हाँ हाँ करे मैं अभी बाहर जा रहा हूँ थोरा हिचकाता हुआ तुन्नू बाहर चला जाता है और गुरिया अपने काम में लग जाती है साम को गुरिया अपने घर चली जाती है ममा मालकी तो आज घर में नहीं थी हाँ बेटा उन्हें आज बाजार जाना था तुल्लू रहा होगा घर में तुल्लू बहुत अच्छा बच्चा है हाँ ममा वो मुझे काम करता देख बहुत हैरान हुआ वो मा बेटी बैठे ऐसे ही बाते कर रही थी तभी उनके दरवाजे पर कोई आता है गुरिया दरवाजे खोल कर बहर आती है क्या आंटी घर में है मुझे ममा ने भेजा है मुझे आंटी से मिलना है फिर गुरिया टुन्नो को घर के अंदर ले जाती है आंटी ममा ने कहा है मुझे गुरिया का काम बहुत पसंद आया है जितने दिन आपकी तब्यक ठीक नहीं है आप गुरिया को ही काम पर भेज़ दिया करे हाँ बेका मालकिन से कहना दो-चार दिन तर गुरिया ही काम पर आएगी टुन्नू चला जाता है दूसरे दिन गुरिया घर के काम कर रही थी कि मालकीन अपने बेटे टुन्नू से कहती है टुन्नू बेटा जाओ जाकर जरने से दो गुलाब के फुल तोर कर ले आओ मामा मगर मुझे जरने का नहीं मालूम कि जरना कहा है गुरिया गुरिया जरज्याना टुन्नों के साथ तुम्हें तो ज़रना मालूम होगा जी मालकीन फिर गुरिया टुन्नों के साथ ज़रने पर जाती है वहाँ से टुन्नों गुलाब के फूल तोर लेता है और गुरिया से हिचाते हुए कहता है वो वो कल से मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ बताइए बताइए क्या बात है आप मुझे बहुत अच्छी लगी है मैं आपसे साधी करना चाहता हूँ ये सुनकर गुरिया हैरान हो जाती है क्या आप भूल दै कि मैं आपके घर में काम करने वाली हूँ तो क्या हुआ, मैं मम्मा से बात कर लूँगा, आप बताईए आपको मैं कैसा लगा गुरिया गुलाब का फूल टुन्नू के तरफ फेक कर वहां से भाग जाती है टुन्नू फूल उठाकर गुरिया के पीछे पीछे जाता है सामने वाली पेर पर बैठी गुरि कौवी ये सब देख और सुन रही थी गुरिया की गुरिया की गुरिया बेटी महलो मराने की सबने देख रही है गुरि कौवी चिरिया से बहुत जलती थी इसलिए वो सीधा गुरिया के मालकीन के पास जाती है और मालकीन से कहती है मैंने सब 그냥 अपने कानों से सुना है और वो मतकार छिरिया इतनी सीधी नहीं है जितनी तुम से समझ रही हो मैं अभी घर जाकर अपने बेटे से बात करती हूँ बात नहीं करनी, गुसे से बात करना और भगाद उस गरीब चिरिया को अपने घर से आगे इस कहानी में चिरिया की बेटी का टुन्नू के साथ साधी होता है या नहीं ये हम नेक्स्ट पार्ट में जानेंगे नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें